दोस्तों, अगर आपने अपने फ़ोन में wallpaper पर अपनी फ़ोटो लगा दी है और अब आप उसको हटाना चाहते हैं तो वो कैसे हटाते हैं ये इस वीडियो में हम आपको बताएंगे। तो अपनी फ़ोटो हटाने के लिए आपको क्या करना है, आपको चले जाना है अपने फ़ोन की सेटिंग्स में। सेटिंग्स में जाते ही आपको इस टाइप का इंटरफेस मिल जाएगा। यहाँ पर आपको करना है नीचे की ओर स्क्रॉल, ठीक है, या तो यहीं पर आपको इस टाइप से दिखा देगा लॉक स्क्रीन एंड wallpaper का ऑप्शन, या तो आप थोड़ा सा नीचे की ओर स्क्रॉल कर लीजिएगा तो आपको दिखा देगा। हो सकता है आपको सेपरेट कोई और अगर आप फ़ोन यूज़ कर रहे हो तो केवल डिफरेंट जो है मतलब सेपरेट एक wallpaper का ही खाली ऑप्शन दिखा रहा हो तो आप उस पर क्लिक कर लीजिएगा। ओके, यहाँ पे जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपको एक wallpaper का ये वाला ऑप्शन दिखा रहा होगा, ठीक है। यहाँ पे अभी मेरी फोटो लगी है तो यहाँ पे वो दिखा रहा है, आपको इस पर क्लिक करना है। उस पर क्लिक करते ही आपके सामने बहुत सारे सिस्टम wallpaper आ जाएंगे। अब जो भी wallpaper आपको लगाना है वो अपनी फोटो हटा करके आप उस पर क्लिक कर दीजिएगा, ठीक है। किसी भी इस पर क्लिक करिएगा इस टाइप से, और उसके बाद आप अप्लाई पे नीचे क्लिक करिएगा, यहाँ पर कर दीजिएगा सेट होम स्क्रीन पर, और जैसे ही इस पर क्लिक करेंगे आपकी फोटो हट जाएगी wallpaper से और ये wallpaper लग जाएगा जो भी आप सेलेक्ट करेंगे। अगर वीडियो से हेल्प हुई हो तो वीडियो को कर दीजिए लाइक, चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब एंड बेल आइकन को प्रेस ऐसे ही और भी वीडियोस देखने के लिए।